अस्सलाम वालेकुम students, welcome to the another lecture of Multisim software tutorial series. और इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे मल्टी फंक्शनल रजिस्टर को। मल्टी फंक्शनल रजिस्टर मतलब ये काफ़ी ज़्यादा फंक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकता है। इस वक्त मैंने यहाँ पे चार फंक्शन इसके अंदर इम्प्लीमेंट किए हैं, लेकिन उसके अलावा अगर हम कोई और फंक्शन इम्प्लीमेंट करना चाहें तो वो भी हम इसके थ्रू कर सकते हैं। हो सकता है देखने में ये डायग्राम काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड आपको लग रही हो, लेकिन अभी मैं आपको समझाऊंगा और उम्मीद है उसके बाद आपको ये डायग्राम काफ़ी आसान लगेगी। और इसके अंदर अगर आपने कोई चेंजिंग करनी हुई तो आप इजीली इसके अंदर चेंजिंग भी कर सकेंगे। ये जो मल्टी फंक्शनल शिफ्ट रजिस्टर जो मैंने डिज़ाइन किया है, इसके जो डिफरेंट फंक्शन जो इस वक्त ये परफॉर्म कर सकता है वो ये है कि अगर ये यहाँ पे हम देखें तो इसकी दो इनपुट्स हैं जिन्हें हम कहते हैं कंट्रोल इनपुट। अगर इन कंट्रोल इनपुट पे मैं ज़ीरो और ज़ीरो अप्लाई करूँगा तो इसके अंदर नो चेंज होगा, मतलब पहले से जो ये ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है ये वही सेम ऑपरेशन परफॉर्म करता रहेगा, इसके अंदर किसी भी किस्म की चेंजिंग नहीं आएगी। अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो और वन प्रोवाइड करूँगा तो इसके अंदर डाटा सीरियल इन होगा और फिर सीरियल आउट होगा। और अगर मैं वन और ज़ीरो इसके ऊपर प्रोवाइड करूँगा तो यहाँ पे ये फिर टॉगल की फंक्शनैलिटी परफॉर्म करेगा, या आप समझ लें कि ये complement की फंक्शनैलिटी परफॉर्म करेगा, दोनों सेम ही चीज़ें हैं। और अगर मैं यहाँ पे वन और वन अप्लाई कर देता हूँ कंट्रोल इनपुट पे तो फिर डाटा पैरेलल इन होगा और इसे हम सीरियल आउट भी ले सकते हैं और पैरेलल आउट भी ले सकते हैं। तो इस वक्त ये चार functionalities इसके अंदर इम्प्लीमेंट की गई हैं। इसके अलावा और भी functionalities हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल डाटा हमने left shift करवाना हो तो वो भी इसके थ्रू इसी डायग्राम में थोड़ी सी चेंजिंग करके उसके थ्रू हम वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको ये थोड़ा सा सर्किट समझा देता हूँ, बता देता हूँ कि इसके अंदर कौन कौन से मैंने कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए हुए हैं। उसके बाद फिर हम ये डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर जो हमने चेंजिंग करनी है वो चेंजिंग किस तरीके से की जा सकती है। तो जो कंपोनेंट इसके अंदर मैंने यूज़ किया है उसमें से सबसे फर्स्ट चीज़ जो है वो डी फ्लिप फ्लॉप है। चार डी फ्लिप फ्लॉप मैंने इस्तेमाल किए हुए हैं, जिसके अंदर सेट और जो रीसेट है इसकी जो इनपुट है वो नेगेटिव है। तो डी फ्लिप फ्लॉप अगर हमने यहाँ पे लगाना हो तो प्लेस एमसीयू के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे ऑल ग्रुप करके मैं अगर यहाँ पे डी लिखूँ तो मेरे पास डी फ्लिप फ्लॉप ये फर्स्ट नंबर पे आ गया, दूसरा नंबर पे है D flip flop negative set reset, तीसरे पे है D flip flop positive set reset. इसमें से मैंने ये नेगेटिव सेट रीसेट वाला यूज़ किया नॉर्मली यही होता है कि जो हमारे पास फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं उसका सेट और रीसेट वाला जो फंक्शन है वो नेगेटिव होता है, तो इस वजह से मैंने उसको इस्तेमाल किया। तो चार डी फ्लिप फ्लॉप ये वाले यूज़ हो गए। तो उसके बाद डी फ्लिप फ्लॉप का हमें पता है कि एक इनपुट होती है, वो जो इनपुट है वो हमारे पास मल्टीप्लेक्सर के थ्रू आएगी, तो चार यहाँ पे मैंने मल्टीप्लेक्सर इस्तेमाल किए हुए हैं। जो दूसरी इनपुट है वो इसे क्लॉक प्रोवाइड किया जाता है। मैंने यहाँ पे एक क्लॉक का सिग्नल यूज़ किया है जो इन चारों फ्लिप फ्लॉप्स पे मैंने अप्लाई किया हुआ है। अब क्लॉक का सिग्नल हमारे पास आता है, अगर हम यहाँ पे जाएं सोर्स में, यहाँ पे डिजिटल सोर्स और यहाँ पे अगर देखें तो डिजिटल क्लॉक का ऑप्शन आ रहा है। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है और इसकी फ्रीक्वेंसी इस वक्त मैंने टेन हर्ट्ज़ रखी हुई है। फ्रीक्वेंसी चेंज भी हो सकती है, अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे मैं फ्रीक्वेंसी को कम करना चाहूँ या ज़्यादा करना चाहूँ तो वो मैं कर सकता हूँ। इस वक्त टेन हर्ट्ज़ है, मतलब एक सेकंड के अंदर दस दफ़ा चेंजिंग इस फ्लिप फ्लॉप के अंदर हो सकती है। नेक्स्ट मैंने इसके अंदर कुछ इंडिकेटर इस्तेमाल किए हुए हैं आउटपुट को देखने के लिए। तो इंडिकेटर अगर यहाँ पे प्लेस करने हो तो ग्रुप वाले ऑप्शन में इंडिकेटर्स के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे प्रॉब के अंदर ये डिफरेंट कलर्स के इंडिकेटर हैं, या आप समझ लें कि डिफरेंट प्रॉब्स हैं, इनको हम यूज़ कर सकते हैं। तो वो प्रॉब्स मैंने यहाँ पे इस्तेमाल की हुई हैं। उसके बाद ये मल्टीप्लेक्सर है, मैंने four into one multiplexer use किए हुए हैं। मल्टीप्लेक्सर अगर आपने प्लेस करने हैं तो ग्रुप वाले ऑप्शन पे ऑल ग्रुप पे क्लिक करके यहाँ पे अगर लिखें एम you x तो हमारे पास मल्टीप्लेक्सर आ जाएंगे। डिफरेंट ऑप्शन आ रहे हैं, sixteen to one multiplexer, two to one multiplexer, four to one multiplexer, eight to one और उसके बाद मक्स लैच है। तो मैंने फोर टू वन वाला जो मल्टीप्लेक्सर है ये यूज़ किया हुआ है। अगर इस पर मैं ओके का बटन प्रेस करूँगा तो मेरे पास इस तरीके से मल्टीप्लेक्सर आ जाएगा। तो यही वाला मल्टीप्लेक्सर है जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। जस्ट मैंने ये किया है कि इस मल्टीप्लेक्सर पे क्लिक करके इसको मैंने रोटेट किया, तो इस तरीके से मेरे पास मल्टीप्लेक्सर आ गया। अब ये जो मल्टीप्लेक्सर है ये फोर टू वन मल्टीप्लेक्सर है, मतलब इसकी चार इनपुट्स होंगी, एक आउटपुट होगी। जो मल्टीप्लेक्सर की आउटपुट है, ये जो वाई लिखा हुआ है ये इसकी आउटपुट है, तो वो आउटपुट को मैंने डी फ्लिप फ्लॉप की इनपुट पे कनेक्ट किया हुआ है। तो इस तरीके से चार मल्टीप्लेक्सर, चारों में सेम काम है, वाई वाली आउटपुट डी फ्लिप फ्लॉप की डी इन पे कनेक्ट की गई है। इसके अंदर चार डाटा इनपुट्स हैं, तो उस पर मैंने डिफरेंट सिग्नल्स प्रोवाइड किए हुए हैं। उसके बाद ए और बी दो इसकी कंट्रोल इनपुट्स हैं जो कि हमारे कंप्लीट सर्किट को कंट्रोल करेंगी। तो वो मैंने चारों मल्टीप्लेक्सर की जो इनपुट्स हैं उन्हें आपस में मिला के वहाँ पे मैंने ये दो इनपुट्स प्रोवाइड की हुई हैं जिसके थ्रू इन चारों मल्टीप्लेक्सर को कंट्रोल किया जा सकता है। अगर आप इस लाइन को देखें तो यही लाइन आगे जो नेक्स्ट मल्टीप्लेक्सर है उसकी बी इनपुट पे जा रही है, यही लाइन थर्ड मल्टीप्लेक्सर की बी इनपुट पे और इसी तरीके से फोर्थ मल्टीप्लेक्सर की बी इनपुट पे।
सेम चीज़ ए वाली लाइन को अगर आप फॉलो करें तो चारों मल्टीप्लेक्सर के ए वाली इनपुट पे ये लाइन जा रही है और उसके आगे मेरे पास कंट्रोल इनपुट्स हैं जिनको मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। अब बात करते हैं इसकी डाटा इनपुट्स की। तो जो मेरे पास मैंने रजिस्टर यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया हुआ है, उस पर अगर मैं कंट्रोल इनपुट्स पे ज़ीरो और ज़ीरो प्रोवाइड करूँगा तो जो ये डी ज़ीरो वाली इनपुट है ये आउटपुट के साथ कनेक्ट हो जाएगी। जो भी यहाँ पे मेरे पास इनपुट आ रही होगी वो मेरे पास डी फ्लिप फ्लॉप की इनपुट बन जाएगी। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो और वन करूँ तो डी वन जो है वो आउटपुट के साथ कनेक्ट हो जाएगा। जो भी मैंने यहाँ पे इनपुट प्रोवाइड की हुई है वो नेक्स्ट मेरे फ्लिप फ्लॉप को मिल जाएगी। सेम केस होगा वन ज़ीरो करने से, मेरे डी टू वाली जो इनपुट है वो मल्टीप्लेक्सर के आउटपुट के साथ कनेक्ट हो जाएगी और डाटा आगे ट्रांसफ़र हो जाएगा। और वन और वन करने से डी थ्री वाली जो इनपुट है वो आउटपुट के साथ कनेक्ट होगी और जो भी उसके ऊपर इनपुट आ रही है वो आगे जो डी फ्लिप फ्लॉप है उस तक पहुंच जाएगी। अब हम बात करते हैं इस मल्टीफंक्शनल रजिस्टर के ऑपरेशंस की। तो जो ये डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है उसमें से फर्स्ट ऑपरेशन है नो चेंज का। नो चेंज से मुराद ये है कि जो भी इसकी आउटपुट है वही आउटपुट मेंटेन रहेगी, उसके अंदर किसी भी किस्म का चेंज नहीं आएगा। तो अब जो डी फ्लिप फ्लॉप है उसमें अगर जो इसकी आउटपुट आ रही है उसे दोबारा मैं इसकी इनपुट के साथ कनेक्ट कर दूं तो इसके अंदर किसी भी किस्म का चेंज नहीं होगा। मतलब ज़ीरो आउटपुट पे है वो दोबारा मैंने इनपुट पे कनेक्ट किया तो नेक्स्ट क्लॉक पल्स आएगी वही दोबारा आउटपुट पे आ जाएगा, फिर दोबारा से इनपुट पे आ जाएगा। तो नो चेंज का मतलब ये है कि जो आउटपुट है वही हम इनपुट पे कनेक्ट कर दें। तो उसके लिए देखें जो फर्स्ट डी फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट है उसे मैंने कनेक्ट किया हुआ है यहाँ पे डी ज़ीरो वाली इनपुट पे, और जब कंट्रोल इनपुट हमारी ज़ीरो और ज़ीरो होगी तो डी ज़ीरो इस वाई के साथ कनेक्ट हो जाएगा और वाई वाली इनपुट दोबारा से यहाँ पे अप्लाई होगी। मतलब जो भी फर्स्ट डी फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट है वो दोबारा से इसकी इनपुट बन रही है। सेम केस सेकंड वाले डी फ्लिप फ्लॉप में और सेम केस आगे थर्ड और फोर्थ के अंदर है। तो इस तरीके से जब हम कंट्रोल इनपुट पे ज़ीरो और ज़ीरो अप्लाई करेंगे तो इसके अंदर किसी भी किस्म का चेंज नहीं आएगा। अब सेकंड चीज़ ये है कि जब कंट्रोल इनपुट पे मैं ज़ीरो और वन अप्लाई करूँगा तो उस वक्त हमारी ये जो सेकंड वाली इनपुट है मल्टीप्लेक्सर की, ये वाई के साथ कनेक्ट हो जाएगी। फर्स्ट मल्टीप्लेक्सर की सेकंड वाली इनपुट पे अगर आप देखें तो मैंने एक सिग्नल कनेक्ट किया हुआ है और उसका नाम है सीरियल इन। मतलब यहाँ से डाटा जो है वो सीरियली इन होगा और वो हमारे फर्स्ट डी फ्लिप फ्लॉप की इनपुट पे आ जाएगा। अब जो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट है अगर इसे मैं चेक करूँ तो ये सेकंड मल्टीप्लेक्सर की डी वन पे कनेक्ट है। इसका मतलब है जो भी data first D flip flop पे इंटर होगा वो यहाँ से आउट होके सेकंड मल्टीप्लेक्सर की डी वन आउटपुट पे आएगा और यहाँ से फिर वो वाई के साथ कनेक्ट होके सेकंड वाले फ्लिप फ्लॉप की जो इनपुट है वहाँ पे आ जाएगा। सेम इसी तरीके से सेकंड वाले फ्लिप फ्लॉप की जो आउटपुट है वो नेक्स्ट थर्ड मल्टीप्लेक्सर के डी वन पे कनेक्ट है और वहाँ से वो आउटपुट के साथ कनेक्ट होके थर्ड फ्लिप फ्लॉप पे आ जाएगी और same case fourth flip flop के साथ होगा। तो इसमें यह होगा कि जो भी डाटा यहाँ से हम सीरियली इन करेंगे वो नेक्स्ट रजिस्टर पे शिफ्ट होता जाएगा, मतलब शिफ्ट राइट का ऑपरेशन जो है वो इसके थ्रू परफॉर्म होगा। तो ये हमारा सेकंड ऑपरेशन है जो कि हमारा ये वाला रजिस्टर परफॉर्म कर रहा है। उसके बाद अगर थर्ड ऑपरेशन की बात करें, अगर यहाँ पे मैं वन और ज़ीरो कर दूँ तो डी टू वाली जो इनपुट है वो वाई के साथ कनेक्ट होगी चारों मल्टीप्लेक्सर की। तो जो डी टू वाली इनपुट है इस पर अगर देखें तो मैंने क्यू बार वाली जो लाइन है वो कनेक्ट की हुई है और सेम चीज़ आगे जो तीन फ्लिप फ्लॉप्स हैं उन पे भी हुई है कि मैंने क्यू बार वाली जो आउटपुट है वो डी थ्री पे कनेक्ट की हुई है। इसका मतलब है जब मैं यहाँ पे वन और ज़ीरो करूँगा तो डी टू जो है वो वाई के साथ कनेक्ट हो जाएगा, मतलब जो भी हमारे पास क्यू पे आउटपुट आ रही थी उसका इनवर्स हमारे पास क्यू बार पे मौजूद होगा और क्यू बार वाली आउटपुट हमारी डी फ्लिप फ्लॉप की इनपुट बन जाएगी, मतलब यहाँ पे complement का ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा है। और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे वन और वन अप्लाई कर दूँ तो डी थ्री वाली जो इनपुट है वो एक्टिव हो जाएगी और डी थ्री वाली इनपुट पे अगर आप देखें तो पी वन मतलब पैरेलल वन इनपुट मौजूद है, पैरेलल टू इनपुट मौजूद है। इसी तरीके से पी थ्री पी फोर मतलब पैरेलल थ्री और पैरेलल फोर इनपुट्स मौजूद हैं। इसका मतलब है अगर वन और वन अगर यहाँ पे किया जाए तो इसके ऊपर पैरेलल हम डाटा इन कर सकते हैं। तो ये इसके चार ऑपरेशन हैं जो ये परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसको हम प्रैक्टिकल थोड़ा सा चेक भी कर लेते हैं कि क्या हमारा सर्किट ठीक काम कर रहा है या ठीक काम नहीं कर रहा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ज़ीरो और ज़ीरो अप्लाई करूँगा और सर्किट को रन करते हैं। इस वक्त अगर हम देखें तो हमारा जो सर्किट है उसकी तमाम आउटपुट्स वन है और ज़ीरो और ज़ीरो करने से उसके अंदर नो चेंज रहेगा, मतलब ये वन ही रहेंगी। अगर मैं इसके आउटपुट जो है वो चेंज करूं, फॉर एग्जांपल इस सर्किट को एक दफ़ा मैं रीसेट करता हूँ, ये वाली इनपुट चूँकि रीसेट के लिए यूज़ होती है, जैसे हम इसे ज़ीरो करेंगे सर्किट रीसेट हो जाएगा और ऊपर ये जो इनपुट है ये सर्किट को सेट करने के लिए यूज़ होती है, जैसे इसे मैं ज़ीरो करूँगा तो सर्किट सेट हो जाएगा। तो मैंने सर्किट को रीसेट किया, उसके बाद इनपुट ज़ीरो और ज़ीरो है तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं आ रहा, मतलब जो रीसेट वाली कंडीशन है वो मेंटेन रहेगी। इसी तरीके से अगर मैं सर्किट को सेट कर दूं तो सर्किट सेट ही रहेगा, उसके अंदर किसी भी किस्म की चेंजिंग नहीं आएगी। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो थी वो मैंने आपको बताया था कि अगर मैं ज़ीरो और वन अप्लाई करता हूँ तो फिर मेरे पास डाटा जो है वो सीरियल इन होगा और शिफ्ट राइट का ऑपरेशन परफॉर्म होगा। तो अभी आपने देखा होगा कि पहले एक एलईडी ऑफ हुई है, फिर उसके बाद दूसरी, तीसरी और चौथी। इसी तरीके से अगर मैं सीरियल इन पे वन इनपुट कर दूँ, ये जो वन है ये तमाम फ्लिप फ्लॉप पे right shift होगा। तो अगर हम इसकी फ्रिक्वेंसी इंक्रीज़ कर दें या डिक्रीज़ कर दें तो सर्किट हमारा उस हिसाब से चेंज होगा। फॉर एग्जांपल फ्रीक्वेंसी मैं यहाँ पे फाइव करता हूँ तो मेरा सर्किट ज़्यादा स्लो हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि अभी जो चेंजिंग है वो थोड़ी स्लो हो रही है और अगर फ्रीक्वेंसी मैं इंक्रीज़ करता हूँ तो चेंजिंग मेरी थोड़ी ज़्यादा तेज़ी से होगी। तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप जितनी फ्रीक्वेंसी इस पर सेलेक्ट करना चाहें आप कर सकते हैं। उसके बाद जो थर्ड ऑपरेशन है वो है वन ज़ीरो वाला और वो है complement का। मतलब अगर डी आउटपुट हमारी ज़ीरो है तो हमारे पास उसका इन्वर्स आ जाएगा, यानी एलईडी ऑन हो जाएगी, यहाँ पे आउटपुट हमारी वन आ जाएगी। जैसी फिर यहाँ पे आउटपुट हमारी वन आएगी, नेक्स्ट क्लॉक पर पे उसका complement आ जाएगा, मतलब एलईडी ऑफ हो जाएगी। तो जब हम वन और ज़ीरो अप्लाई करेंगे तो एलईडी ऑन ऑफ होती रहेगी, जिस तरीके से अभी आपके सामने शो हो रहा है। फिर उसके बाद अगर मैं यहाँ पे वन और वन अप्लाई करता हूँ तो इस केस में अब हम पैरेलल डाटा इन कर सकते हैं। तो पैरेलल डाटा इन करने के लिए फर्स्ट बिट को मैं वन करता हूँ, उसके बाद थर्ड बिट को मैं वन करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि पैरेलल डाटा इन हो रहा है। जिस बिट को मैं वन करूँगा, डी फ्लिप फ्लॉप की जो आउटपुट है वो हमारे पास वन आ जाएगी, और जब मैं इसे ज़ीरो करूँगा तो डी फ्लिप फ्लॉप की जो आउटपुट है वो ज़ीरो हो जाएगी। तो पैरेलल डाटा इन किया जा सकता है इसके थ्रू। तो ये तो वो चार फंक्शन हो गए जो मैंने यहाँ पे इम्प्लीमेंट किए हुए। अब इसमें एक और काम भी किया जा सकता है कि डाटा हमारा लेफ़्ट साइड पे शिफ्ट हो, क्योंकि अभी जो सीरियल इन वाली इनपुट है उसके थ्रू जब हम डाटा को शिफ्ट करते हैं तो वो राइट साइड पे होता है। तो अब आप एक काम करें कि इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करें और थोड़ा सा ये सोचने की कोशिश करें कि जो डाटा है हमारा वो लेफ़्ट साइड पे किस तरीके से शिफ्ट होगा। वीडियो को स्टॉप करें और इसको सोचें, उसके बाद जब आप वीडियो को प्ले करेंगे तो मैं आपको इसका सोल्यूशन बताऊंगा। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपने ये सोच लिया होगा कि डाटा को अगर हमने लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करना हो तो वो किस तरीके से हम शिफ्ट करेंगे। ये हमारा जो मल्टीप्लेक्सर है ये फोर टू वन मल्टीप्लेक्सर है, मतलब ये कोई चार फंक्शन ही परफॉर्म कर सकता है। तो अगर हमने एक ये वाला फंक्शन ऐड करना है कि डाटा लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो तो किसी एक फंक्शन को हमें पहले यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा। तो जो complement वाला ऑपरेशन था मैं उसको रिमूव करके उसकी जगह पे ये न्यू फंक्शनैलिटी ऐड कर देता हूँ कि डाटा हमारे पास लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो। तो complement का ऑपरेशन रिमूव करने के लिए ये जो लाइन है इसको मैं रिमूव कर दूंगा, जो हमारी क्यू बार से हमारे मल्टीप्लेक्सर को कनेक्ट हुई है। ये लाइन रिमूव हो गई है और जो मल्टीप्लेक्सर था उस पर डी टू वाली जो इनपुट है वो अब खाली हो गई है। अब अगर हमने डाटा लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करना है तो उसके लिए हम ये करेंगे कि जो भी हमारा नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप है उसकी जो आउटपुट है वो हमने अपने प्रीवियस फ्लिप फ्लॉप पे इम्प्लीमेंट करनी है। और प्रीवियस फ्लिप फ्लॉप पे अगर हम देखें तो ये हमारा मल्टीप्लेक्सर है, वो लास्ट वाले से पहले वाला कनेक्ट है। इसका मतलब ये है कि जो ये हमारी आउटपुट है लास्ट वाले फ्लिप फ्लॉप की, उसको हम उससे प्रीवियस वाले मल्टीप्लेक्सर के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब इस केस में ये आउटपुट यहाँ से निकलेगी और पीछे वाले डी फ्लिप फ्लॉप पे पहुँच जाएगी। इसी तरीके से जो उससे पीछे वाला मल्टीप्लेक्सर है उसे मैं नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप की क्यू आउटपुट के साथ कनेक्ट कर दूंगा और सेम काम जो ये लास्ट वाला मल्टीप्लेक्सर है इसके साथ भी मैं करूँगा। तो अब इस तरीके से जो मेरा डाटा है वो लेफ़्ट साइड पे शिफ्ट होगा। तो इसको हम देख लेते हैं कि क्या ये वाकई में शिफ्ट हो रहा है या नहीं हो रहा। ये मैंने सर्किट को रन किया और यहाँ पे मैं वन और ज़ीरो अप्लाई करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि डाटा मेरा लेफ़्ट साइड पे शिफ्ट हो गया। तो इस तरीके से हमने कोई और फंक्शन इसके ऊपर अप्लाई करना हो तो थोड़ी सी हम थिंकिंग करने के बाद इसी सर्किट के अंदर उस फंक्शन को भी अप्लाई कर सकते हैं। और यही वजह है कि इस रजिस्टर को universal register भी कहा जाता है। तो आज के लेक्चर में यहाँ तक ही था। इस लेक्चर में अगर आपको किसी चीज़ की समझ ना आई हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you. इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज़।